दोस्तों, कल खेले गए भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच चौथा टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मुकाबले में भारत ने दक्षिण अफ्रीका को बयासी रन के बड़े अंतर से मात दी। हालाँकि भारत मैच आसानी से जीत गया, पर इस मुकाबले में भी कप्तान ऋषभ पंत का बल्ला एक बार फिर से नहीं चला और वह जल्दी आउट हो गए। अगर हम पंत के पूरे करियर को उठा के देखें तो ऋषभ पंत ने अपने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल करियर में शायद ही कुछ ऐसा किया हो, लेकिन उनको भारत के लिए खेलने का मौका लंबे समय से मिलता रहा है। हैरानी की बात यह है कि वह अपनी असफलताओं से परेशान नहीं हैं, जो खेल के प्रति उनके लापरवाह रवैये को दर्शाता है। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ चल रही श्रृंखला में 24 वर्षीय ऋषभ पंत एक भी मैच में आश्वस्त नहीं दिखे हैं। वहीं दूसरी ओर दिनेश कार्तिक ने शानदार प्रदर्शन करते हुए राजकोट में प्रोटियाज के खिलाफ चौथे मैच में teamindia की जीत में योगदान दिया। दक्षिण अफ्रीका के पूर्व गेंदबाज Dale स्टेन ने पंत के ऊपर सवाल खड़े किए और बताया है कि ऑस्ट्रेलिया में होने वाले आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए कार्तिक को पंत से पहले टीम में खिलाना चाहिए। सैंतीस वर्षीय DK ने इस मैच में पचपन रन बनाए, जिसने भारत को एक सौ उनहत्तर रन के मैच जीतने वाले कुल स्कोर तक पहुंचाया। स्टेन को लगता है कि पंत एक जैसी तरीकों से आउट हो रहे हैं और अपनी गलतियों से सीखना नहीं चाहते हैं। Dale Steyn के शब्द कुछ इस प्रकार थे, यदि आप विश्व कप जीतना चाहते हैं तो आप एक व्यक्ति को इन फॉर्म अवस्था में चुनेंगे। टीमें प्रतिष्ठा को चुनेंगी, लेकिन DK इस तरह के शानदार फॉर्म में हैं और अगर वह ऐसा फॉर्म जारी रखते हैं तो जब भारत विश्व कप के लिए रवाना होगा तो वह विमान पर सबसे पहले लिखे गए नामों में से एक होगा। उन्होंने कहा। स्टेन ने कार्तिक की सत्ताईस गेंदों में पचपन रन की पारी की प्रशंसा की। उन्होंने कार्तिक के बारे में कहा, DK शानदार प्रदर्शन कर रहे हैं और वह खेल को बहुत अच्छी तरह से पढ़ते हैं। वह एक बेहतरीन विकेटकीपर भी हैं। तो आप लोगों को क्या लगता है दोस्तों, Dale Steyn के इस बयान पर हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएँ। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक करना मत भूलिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि हम आपके लिए ऐसे ही और भी इंफॉर्मेटिव क्रिकेट वीडियोस ला सके। धन्यवाद।